बिग बॉस 12 में 8 अक्टूबर का एपिसोड काफी चौकाने वाला रहा जब बिग बॉस ने खुद करन वीरबोरा नेहा पेंट से और श्रीसंद को मिडविग इविक्शन के लिए नॉमिनेट कर दिया लेकिन हम आपको बताने जा रहे हैं कैसी खबर अब जिसे सुनकर आपके दिल की धड़कने एक बार के लिए थम जाएंगी दरसल इस बार कोई घर से भी घर नहीं होगा जी हाँ सही सुना आपने नेहा करन और श्रीसंद के नॉमिनेशन के बाद किसी को समझ नहीं आ रहा घर में कि ऐसा क्यों हो गया एक साथ तीन सेलिप्स कैसे नॉमिनेट हुए लेकिन हम आपको बता देंगी ये फैसला बिग बॉस ने बड़ा ही सोच समझ कर लिया है असल में इन तीरों में से कोई भी घर से नहीं जाएगा बलकि बिग बॉस में ओर्डियंस की दिल्चस्पी को दोगना करने के लिए इन में से किसी एक को सीक्रेट रूम भिजर रहेगा जहां अल्रेडी अनूप जलोटा घर के अंदर की खबर रख रहे हैं बिग बॉस बारा की खबर रखने वाले ट्विटर हैंडल दिखबरी ने अपने लेटेस्ट ट्विट में इस बात का खुलास है इस ट्विट में लिखा है नेहा करन और श्रीसंत को नॉमिनेट किया गया है अगर नॉमिनेशन होगा तो नेहा घर से जाएंगी या फिर बिग बॉस इन तीनों में से किसी एक को सीक्रेट रूम भेज़ सकते हैं अब इन में से कौन सीक्रेट रूम में अनुप जलोटा आपको कैसा लगा? कमेंट में आप भी बताएं